अलेकम मेरे नाम नसीम खान है मेरे हजबन का नाम इश्टियाक आमिर खान है और मेरे अबबा का नाम मुश्टाक अब्दुल्ला शेख है मैं यहां गुलबर्गे में आज यह जो भी बात कर रहे हैं आपसे वो इसलिए बात कर रहे हैं क्योंकि हमारे अबबा की जो भी प्रॉपर्टी है तो बॉम्बे में ये तीनों जगह पे जो भी प्रॉपर्टी है इसको अब जो हमारा भाई है आरीफ मुश्ताक शेक वो हमें बिना बताए वो इसको बेचने की कोशिश की जा रही है तो हमारी आप सभी लोगों से यही रिक्वेस्ट है कि जब तक यह सारी की चीज़े सॉल्व नहीं हो जाती है तो प्लीज कोई इस प्रॉपर्टी को ना खरीदे और यह जो फैमिली लिटिगेशन है इसमें आप लोग इन्वाल्व ना हो प्रॉपर्टी जो है तिंगली में जो है तिंगली में वो जो है वो चार एकर और साथ एकर यह बारा एकर खेत है सर्वे नंबर 6 & 7 और कलबुर्गी में जो प्रॉपर्टी है यह जो आप देख सकते हैं यह यह प्लॉट है और गंज में गंज में यह प्लॉट है और बंगलो है अलहुदा मंजिल जवारी हिन स्कूल नया मोहला कलबुर्गी प्लाट नंबर 7 सर्वे नंबर 55 और इसका मेजमेंट है 1160 स्कूर फिट और एक प्लॉट है सर्वे नंबर 55 और इसका मेजमेंट है 1350 स्कूर फिट और इसका सीटीएस नंबर है 1106 यह यहीं पर जो आप पीछे देख सकते हैं यहीं पर है गंच कलबुर्गी तो यह सारी चीजें जो है यह सारी जो प्रॉपर्टीज है मेरी गुलबरगा कॉर्परेशन कमिशनर से भी यह अपील है यह रिक्वेस्ट है कि आप प्लीज इस मैटर में दे देखिए और देखिए कि यह जो है जब तक यह चीजें सॉल्फ नहीं हो जाती है तो कोई इस चीज में ना हो कोई म्यूटेशन ना हो कोई पेपर ट्रांसफर ना हो ऐसी कोई चीजें ना हो जोनल कमिशनर 1,2,3 यह तीनों से भी हमारी यही रिक्वेस्ट और अपील है कि आप लोग प्लीज हमारी हेल्प करिये कि जो भी ट्रांसफर है यह जो है नहीं हुआ है अभी तक तो इस पे आप प्लीज स्टे लगाईए और जब तक यह चीजें सॉल्फ ना होती है आप इस पे कोई कारवा है हमने जो भी कोट केसिस के लिए जो भी फर्मालिटी करनी है वो कर दी है अब शायद एक वीक में प्रोसेस चालू हो जाएगा स्टे भी लग जाएगा गुलबरगे के अवाम से यह अपील करते हैं कि फामिली है फामिली को जोड़के रखिये भाई बेहन है आपके जितने भाई है या बेहन है सबको एक साथ रखिये रिष्टे तोड यह ना खरीदे इस चीज में इन्वाल्व ना हो और अगर आप ऐसे करते हैं तो फिर आपके उपर कानूनी कारवाही की जाएगी